नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेकर आए हैं, क्यों चबाते हैं आप नाखून? बच्चों में नाखून खाने की आदत कैसे रोकें? कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो नाखून को चबाते रहते हैं। तो इसके बारे में आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि नाखून खाने की आदत को कैसे रोकें। दोस्तों, यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। नाखून चबाना एक आम आदत हो सकती है जो स्वाभाविक रूप से बड़े होने तक ठीक हो जाती है, लेकिन कई बार बच्चों की ये आदत किसी समस्या का कारण भी बन सकती है। इस आदत से उनमें कई तरह की समस्याएं जैसे पेट खराब होना, पेट में कीड़े होना, उंगलियों और नाखूनों के आसपास की स्किन का खराब होना आदि। किसी भी समस्या से बचने के लिए बच्चे में इन आदतों को छुड़ाना ज़रूरी है। बच्चों में नाखून चबाने के कारण क्या है? देखिए, चिंता, तनाव और आराम जैसे विभिन्न कारणों से बच्चे अपने नाखून चबाने लगते हैं। कुछ आम कारण जैसे पढ़ाई में ध्यान न दे पाना, फिर टीवी देखने में ध्यान केंद्रित करना जैसे कारणों से भी बच्चे नाखून चबाने लगते हैं। आइए जानते हैं हम बच्चों में नाखून चबाने के मुख्य कारण के बारे में। आराम के लिए बचपन में नवजात शिशु और बच्चे एक आत्म सुखदायक क्रिया के रूप में अपना अंगूठा चूसते हैं, जो कि एक स्वाभाविक बात है। जब वे खेल रहे होते हैं या अकेले होते हैं तो यह क्रिया उन्हें आदान प्रदान करती है। नाखून चबाना अंगूठा चूसने का एक रूप है जो बच्चों के बड़े होने पर विकसित होता है। इसलिए बच्चे और यहाँ तक कि किशोर भी अपने नाखूनों को दांतों से काटते हैं क्योंकि इससे उन्हें आराम मिलता है। किसी काम में बोरियत, जब बच्चे किसी बात से ज़्यादा ऊब जाते हैं या उनका मन किसी काम में नहीं लगता है तब वो नाखून काटते हैं। यह तब भी देखा जा सकता है जब वे किसी गतिविधि में शामिल नहीं होते और उनके हाथ खाली होते हैं, जैसे कि टीवी देखने या क्लास अटेंड करने के दौरान। तनाव को दूर करने के लिए घर या स्कूल में ऐसे स्थितियाँ जो तनाव या चिंता का कारण बन सकती है, बच्चों में नाखून चबाने की आदत को विकसित कर देती है। बहुत सारी तनावपूर्ण स्थितियाँ हैं जो बच्चों को चिंतित कर सकती है, जैसे परिवार के सदस्यों या माता-पिता के बीच लड़ाई, पढ़ाई के दौरान ध्यान न लग पाना। अनुवांशिकी, इस बात की भी काफ़ी हद तक संभावना है कि आपकी आदतें आपके जी, जीवन के माध्यम से आपके बच्चों तक पहुँच जाए। यदि आप बचपन में अपने नाखून काटते थे तो संभावना है कि आपके बच्चे भी अपने नाखून काट सकते हैं। एक बच्चे में नाखून काटने की आदत को कैसे रोकें?
बच्चों को जो चिंता को है उसको समझें। यदि आप देखते हैं कि आपका बच्चा अधिक बार अपने नाखून काटता है जब वह तनाव में होता है, यह स्कूल बदलने, अलग जगह पर जाने या परिवार के भीतर लड़ाई झगड़े जैसे मुद्दों के बारे में चिंतित होता है तो उससे बात करने के लिए समय निकालें। एक अच्छा समय खोजें जब वह सही मूड में हो और उन चीज़ों को चर्चा करने के लिए उसे जुड़े जिनके बारे में वह चिंतित हो सकता है। उनके नाखूनों को नियमित रूप से स्ट्रीम करें, ट्रिम करें यानी काटते रहें। बच्चों के नाखूनों को ट्रिम करना उन्हें डेंटन से काटने की उनकी इच्छा को कम करने का एक अच्छा तरीका हो सकता है। हर हफ्ते बच्चे के नाखूनों को क्लिप और फाइल करें ताकि कोई खुरदुरा किनारा न हो। उन उन्हें इसे कुतरने के लिए प्रेरित करें। तो दोस्तों, आपको हम बताएं क्यों चबाते हैं आप नाखून, बच्चे में नाखून खाने की आदत कैसे रोकें। यदि आपको जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।